तो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब लोग? I hope बहुत ही अच्छे होंगे, मैं भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ कुछ मीठा। दरअसल मेरा मीठा खाने का बहुत मन कर रहा था, तो मैंने कहा चलिए कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं। मतलब मेरे लिए तो ये एक्सपेरिमेंट है क्योंकि मैंने आटे का कभी नहीं बनाया, तो मैं आप लोग को बताती हूँ कि मैं क्या बनाने वाली हूँ आगे आगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बना रहे हैं बटर मिल्क, जिसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा विनेगर। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप लोग थोड़ा सा नींबू डाल सकते हैं। इसको हम बटर मिल्क बनाएंगे इंस्टेंट वाला, और इसको अब हम लोग रख देंगे साइड में। और थोड़ा सा ये ज़्यादा ही गर्म था, बल्कि गुनगुना दूध लेना है हम लोगों को, बट मुझे बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो रही थी और इंस्टेंट खाना था, तो मैंने थोड़ा सा गर्म दूध ही ले लिया। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक कप आटा, और उसी की आधी मैंने यहाँ पे ली है पिसी हुई शक्कर। आप लोग चाहो तो गुड़ से भी बना सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा लिया बेकिंग पाउडर, थोड़ा सा लेंगे हम बेकिंग सोडा और थोड़ा सा नमक लेंगे। और अगर आपके पास वनीला एसेंस है तो आप लोग वो भी इसमें डाल दीजिए। तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि मैं क्या बनाने वाली हूँ। मैं बनाने वाली हूँ पैनकेक, बहुत ही ईजी और बहुत ही सिंपल है। और आटे के पैनकेक बना रही हूँ, ना मैदा ना कुछ भी। आप लोग चाहो तो आधा मैदा और आधा आटा भी ले सकते हो। और ये जो पैनकेक है ना, ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है, तो आप लोग घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा। और यहाँ पे ना मैं बटर डालना भूल गई थी मेल्ट करके, तो बाद में मुझे याद आया कि मुझे बटर डालना है, लेकिन उससे पहले मैं मिल्क दूध डाल चुकी थी। जो बटर मिल्क हमने बनाया था ना, वो मैं डाल चुकी थी। और उसको डालने के बाद मुझे याद आया कि अरे मुझे बटर भी डालना है, तो फिर मैंने ये दोनों चीज़ें डाली हैं और अच्छे से मिक्स कर दिया है। और जब हम लोग इसका बैटर बनाएंगे ना, तो इसको ज़्यादा नहीं मिक्स करना है हमको, बस इतना मिक्स करना है कि इसके जो लम्स हैं और ये अच्छे से मिक्स हो जाए, बस ज़्यादा देर तक हमें नहीं करना है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं और, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और फ्रेंड्स और फैमिली को भी शेयर करें। और यहाँ पे देखिए हमारा जो बैटर है वो बन के तैयार है। ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए हमारे बैटर की। और ये मतलब इतना जल्दी बनता है ना, मैं आपको क्या बताऊँ। बस हमने बैटर रेडी किया और बस हम तुरंत बना लेंगे। इसको ना रेस्ट पे रखना है, ना आपको वेट करना है, कुछ भी नहीं करना है। बहुत ही ज़्यादा ईजी है। आप लोग ये बच्चों की बर्थडे पार्टी में बना सकते हो, स्नैक के तौर पे रख सकते हो, लंच बॉक्स में दे सकते हो, या फिर किटी पार्टी के लिए बना सकते हो। तो यहाँ पे पैन को ना सबसे पहले बहुत ज़्यादा गर्म रखना है, नॉन स्टिक पैन को। उसके बाद जब आप बैटर डालोगे ना, तो पैन को फ्लेम जो है उसको लो कर देना है। और आप कोई भी कम चम्मच या कोई इस तरीके का मेजरिंग कप ले लो, उसमें आप अपना बैटर डाल लो और उस हिसाब से एक साइज़ के जो पैनकेक हैं वो बना सकते हो आप लोग। और ये ध्यान रखना कि पहले फ्लेम को हाई रखना है, फिर फ्लेम को कम कर देना है, तवे को अच्छे से गर्म कर लेना है। उसके बाद पाँच मिनट के लिए ढक देना है। और आप देख सकते हैं ये अच्छे तरीके से हो गया है। एक साइड में भी आपको पलट कर दिखाऊंगी। और ये थोड़ा आटे का है ना, इसलिए थोड़ा सा चिपक रहा था, बाकी जो मैदे का होता है ना वो बिल्कुल भी नहीं चिपकता। इससे पहले मैंने Dora cake की रेसिपी शेयर की हुई है, आप लोग ज़रूर से देखिएगा। और यहाँ पे थोड़ी देर बाद मैंने इसको इस साइड से भी सेक लिया है। एक साइड से ज़्यादा नहीं सेकना है, एक साइड से थोड़ा सा ही सेकना है, लेकिन जहाँ फ्रंट वाला जो साइड है ना उससे अच्छे से सेक लेना है हमको। और सेम इसी तरीके से हम लोग दूसरा वाला भी बना लेंगे। बैटर को मैंने स्प्रेड कर दिया है। मैं थोड़ा कोशिश कर रही थी कि शेप में आ जाए। दरअसल ये जो पैन है ना, ये ऐसा है कि बीच में से थोड़ा सा उठा हुआ सा है, तो ये प्रॉपर शेप में नहीं आ रहा था। लेकिन अगर आप लोग के पास बिल्कुल फ्लैट वाला नॉन स्टिक पैन है ना, तो आप लोग उसमें बनाइएगा तो बिल्कुल फ्लैट बनेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो दूसरा वाला पैनकेक है वो भी बन के तैयार हो गया है। और अगर आप लोगों के पास पाइपिंग बैग है ना तो आप लोग उसमें भी ये बैटर डालकर एक जगह पे उसको अच्छे से निकाल सकते हो पाइपिंग बैग से। उससे भी बहुत ही अच्छा शेप बनता है और बहुत ही अच्छा बनता है। तो देखिए दूसरा पैनकेक भी हमारा बन के तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है इसका। तो इसी तरीके से मैंने जो है सारे पैनकेक बना लिए थे। अब मेरे पास जो चीज़ें हैं ना थोड़ी थोड़ी मैं उससे ना इसको गार्निश करूँगी। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि बहुत ही ज़्यादा स्पंजी बना है, जबकि आटे का है। इसमें मैंने मैदा भी नहीं मिलाया है उसके बाद भी। तो मुझे लगता है ना कुछ चीज़ें हमेशा मैदे की नहीं बनानी चाहिए। आप लोग ये पैनकेक आटे से भी बना सकते हो, बहुत टेस्टी लगता है। उसके बाद मैं अब थोड़ा सा इसको गार्निश करने वाली हूँ। तो यहाँ पे पिसी हुई शक्कर थी तो थोड़ा सा मैंने छन्नी की मदद से इस तरीके से स्प्रेड कर दी है। उसके बाद ना मेरे पास हनी है तो मैं थोड़ा सा इसमें हनी डाल दूँगी। मतलब देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। वैसे स्वीट तो है ये, आप ऐसे भी खा सकते हो इसको, लेकिन अगर आप चाहो थोड़ा सा गार्निश करना तो इस तरीके से कर सकते हो। थोड़ा सा हनी डाल दिया मैंने और थोड़ा सा मैं यहाँ पे हर्सी सिरप डालूँगी। और अगर आप बच्चों को दे रहे हो ना तो इसके अंदर आप लोग उनको न्यूटेला चॉकलेट लगा कर भी दे सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा हर्सी सिरप से ऐसे इसको डेकोरेट कर दिया ताकि देखने में भी अच्छा लगे। और ना लास्ट में इसमें क्या करूँगी, अभी हम लोग ना महाबलेश्वर गए थे तो वहाँ से ना मैं स्ट्रॉबेरी चिक्की वहाँ पे बहुत चलती है तो मैं वो लेकर आई थी, तो मैंने उसके ऊपर ये रख दी और साथ में थोड़ा सा काजू, जिसे ना देख के बहुत अच्छा लग रहा था और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था इसके साथ। तो आप लोगों को कैसी लगी मेरी रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा और आप लोग भी ज़रूर से ट्राई करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank.